इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। वानू संक्रमन की एक विस्तरित श्रिंखला का प्रभावी धंग से इलाज करता है. ओनालू टैबलेट को खाने के साथ लेना सबसे अच्छा है. बहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर ले. अनुशन सित्खुराक से अधिक न ले, क्योंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पढ़ सकते हैं. यदि आपको एक खुराक याद आती है, तो जैसे ही आपको याद आए, इसे ले ले. उपचार पूरा किया जाना चाहिए, भले ही आप पूरी तरह से ठीक होने के लिए बहतर महसूस करें. इस दवा के कुछ दुश्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे मतली, उल्टी, पेट दर्द, भूख न लगना, चक्कर आना और सिर्दर्द. ऐसे किसी भी दुश्प्रभाव को दूर करने के लिए, स्वस्थ संतुलित आहार खाने और खूब सारे तरल पदार्ट पीने की सलाह दी जाती है. यदि कोई भी दुश्प्रभाव बढ़ जाता है, तो तुरंत अपने चिकित्सक से परामर्ष करें. यदि आप किसी भी अलजी प्रतिक्रिया, यानी की चिकते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ, आदी का अनुभव करते हैं, तो आपको ततकाल चिकित्सा सहायता लेनी चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपके लीवर या किड्नी में कोई समस्या है. इसके अलावा, अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप किसी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रही हैं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले डॉक्टरों से सलाह लेनी चाहिए शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं ये आमतोर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है लेकिन अगर आपको नीन दिया चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए यदि आप दवा से अलजी जानते हैं तो इस दवा का उप्योग करने से बचना चाहिए दवा के प्रभावी धंग से काम करने के लिए उप्चार के दोरान उचित आराम करने की सलाह दी जाती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद